नमस्कार, स्वागत है झारखंड की फटाफट ताजा बड़ी खबरों में। पहली बड़ी खबर, झारखंड में 31 अक्टूबर यानी दिवाली तक छाए रहेंगे बादल। झारखंड में 31 अक्टूबर यानी दिवाली तक बादल छाए रहेंगे। इस दौरान झारखंड की राजधानी रांची समेत कई जिलों में बारिश की संभावना है। हालांकि झारखंड में साइक्लोन दाना का असर अब धीरे-धीरे कम होने लगा है। खबरों की माने तो साइक्लोन का सबसे ज्यादा असर संथाल परगना वाले इलाके में देखने को मिल रहा है। संथाल परगना के महेशपुर में छिहत्तर मिलीमीटर, पाकुड़िया में 50 मिलीमीटर, मैथन में 48 मिलीमीटर और पंचेत में 40 मिलीमीटर के करीब बारिश रिकॉर्ड की गई है। झारखंड विधानसभा चुनाव में होगी 14,705 होमगार्ड जवानों की प्रतिनियुक्ति। झारखंड विधानसभा चुनाव में झारखंड के 14,705 होमगार्ड जवानों की प्रतिनियुक्ति होगी। खबरों की माने तो प्रतिनियुक्ति 16 दिनों के लिए होगी। बता दें कि इसको लेकर गृह, कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग के जरिए स्वीकृति प्रदान की गई है। इससे पहले आईजी अभियान एबी होमकर ने होमगार्ड डीजी अनिल पाल्टा को 22 अक्टूबर को पत्र लिखकर अनुरोध किया था कि विधानसभा चुनाव को शांतिपूर्ण तरीके से संपन्न करने के लिए काफी अधिक संख्या में बलों की प्रतिनियुक्ति की आवश्यकता होगी। बता दें कि झारखंड के सभी जिलों में उपलब्ध कुल इक्कीस हजार सात होमगार्ड के जवानों में से 70% लगभग 14,705 होमगार्ड को ड्यूटी, जी हां, चुनाव ड्यूटी में प्रतिनियुक्त किया जाना आवश्यक प्रतीत हो रहा है। झारखंड के स्कूल के बच्चे आज अपने माता-पिता को लिखेंगे पत्र, करेंगे मतदान करने की अपील। झारखंड विधानसभा चुनाव को लेकर झारखंड के सभी मध्य एवं उच्च विद्यालय की कक्षा 6 से 12वीं के बच्चे आज अपने माता-पिता के नाम मतदान करने के लिए पत्र लिखेंगे। बता दें कि 28 अक्टूबर को विद्यालयों में पत्र लेखन कार्यक्रम सुबह 11 बजे से 12 बजे के बीच होगा। बता दें कि मम्मी पापा वोट दो भावुक संदेश पत्र के जरिए लिखकर उन्हें सौंपेंगे। मतदाता जागरूकता के इस नायाब आइडिया के क्रियान्वयन का निर्देश स्कूलों को दिया गया है। खबरों की माने तो सीईओ के रवि कुमार ने कहा कि बच्चों द्वारा पत्र लेखन के पहले विद्यालय के प्रधानाध्यापक और शिक्षक उन्हें मतदान की आवश्यकता एवं इसकी महत्ता पर सभी बच्चों को उन्मुखीकरण करना सुनिश्चित करेंगे। तय समय सीमा के भीतर पत्र लेखन कर सभी बच्चे अपने पत्र को अपने घर ले जाकर अपने माता-पिता को सौंपेंगे और उनसे मतदान के लिए, जी हां, मतदान के दिन अवश्य मतदान करने का अनुरोध भी करेंगे।
दिवाली में अब केवल दो घंटे ही होगी पटाखे जलाने की अनुमति। झारखंड राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने आगामी त्योहारों के लिए आतिशबाजी पर कड़े नियम लागू किए हैं, जिसका उद्देश्य ध्वनि प्रदूषण पर अंकुश लगाना है। दिवाली, छठ पर्व, गुरु पर्व के दौरान अब केवल मात्र दो घंटे ही आतिशबाजी की अनुमति होगी। क्रिसमस और नए साल के जश्न के लिए समय सीमा और भी कम कर दी गई है, जिसमें केवल 35 मिनट तक ही पटाखे जलाने की अनुमति होगी। इसके साथ ही दिवाली पर पटाखे फोड़ने की रात आठ बजे से रात दस बजे तक तय की गई है। बता दें कि छठ पर्व के मौके पर सुबह छः बजे से सुबह आठ बजे तक की पटाखे फोड़ने की अनुमति होगी। गुरु पर्व के लिए आतिशबाजी रात आठ बजे से रात दस बजे तक किया जा सकता है। बता दें कि नए साल की पूर्व संध्या पर रात ग्यारह बजकर पचपन मिनट से रात साढ़े बारह बजे तक की आतिशबाजी की अनुमति है। झारखंड में आचार संहिता के दौरान मात्र 12 दिनों के अंदर छप्पन करोड़ रुपए से अधिक रुपए जब्त। झारखंड में विधानसभा चुनाव के दौरान अवैध धन और संसाधनों के दुरुपयोग को रोकने के लिए केंद्र और राज्य की 24 से अधिक एजेंसियाँ सक्रिय रूप से काम कर रही हैं। पिछले 12 दिनों में निर्वाचन आयोग द्वारा चलाए जा रहे इस अभियान के तहत संतावन करोड़ छियासठ लाख रुपए की नकदी और अवैध सामग्री की जब्ती की गई है। इस कार्रवाई का उद्देश्य चुनाव में भ्रष्टाचार और मतदाताओं को प्रलोभन के प्रयासों को रोकना है। बता दें कि अपर मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी नेहा अरोड़ा ने रांची में निर्वाचन सदन में आयोजित एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान इसकी जानकारी दी। बता दें कि अब तक सबसे ज़्यादा सैंतालीस करोड़ रुपए से अधिक की नकदी और सामग्री पुलिस विभाग की कार्रवाई में बरामद हुई है। इसके अतिरिक्त राज्य के वाणिज्य कर विभाग ने भी चार करोड़ छियालीस लाख रुपए की अवैध सामग्री जब्त की है। डिजिटल अरेस्ट को लेकर प्रधानमंत्री मोदी हुए चिंतित, देश के लोगों को दिए स्कैम से बचने के मंत्र। देश में बढ़ते डिजिटल अरेस्ट के फरेब पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चिंता ज़ाहिर की है। बता दें कि मन की बात कार्यक्रम के 115वें एपिसोड में प्रधानमंत्री मोदी ने डिजिटल अरेस्ट पर विस्तार से बात की है। उन्होंने इस खतरनाक खेल और फ्रॉड करने वाले गैंग की पोल खोलते हुए देश के हर वर्ग को डिजिटल सुरक्षा के तीन रक्षक मंत्र भी दिए हैं।
बता दें कि मन की बात कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि फ्रॉड करने वाली गैंग के काम करने के तरीके और इस खतरनाक खेल को समझना बेहद जरूरी है। उन्होंने कहा कि इन अपराधियों का पहला दांव आपकी व्यक्तिगत जानकारी, दूसरा दांव भय का माहौल पैदा करना और तीसरा दांव समय का दबाव होता है। अपराधी पीड़ित पर इतना मनोवैज्ञानिक दबाव बनाते हैं कि वो सहम जाता है। प्रधानमंत्री ने कहा कि डिजिटल अरेस्ट होने वालों में हर वर्ग के, हर उम्र के लोग हैं। लोगों ने डर के कारण से अपनी मेहनत से कमाए लाखों रुपए गंवा दिए हैं। सीबीएसई जल्द जारी करेगा कक्षा दसवीं और बारहवीं बोर्ड परीक्षाओं की डेट शीट। सीबीएसई जल्द ही कक्षा दसवीं और बारहवीं के लिए बोर्ड एग्जाम की डेट शीट जारी करेगा। कयास लगाया जा रहा है कि ये परीक्षाएं 15 फरवरी 2025 से शुरू होंगी और अप्रैल तक चलेंगी। हालांकि इसको लेकर सीबीएसई की ओर से अब तक कोई ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन जारी नहीं हुई है। हालांकि एक्स पर एक पोस्ट में डेट को लेकर संभावना जताई गई है। पिछले कुछ वर्षों से बोर्ड ने लगातार 15 फरवरी से परीक्षा आयोजित करने की परंपरा बनाई है। इससे इस बात जी हाँ इस बार भी इसी तारीख के परीक्षा शुरू किए जाने का अनुमान लगाया जा रहा है। बता दें कि सीबीएसई ने हाल ही में कक्षा दसवीं और बारहवीं के प्रैक्टिकल एग्जाम की तिथि की घोषणा कर दी है। बता दें कि सीबीएसई 2025 की परीक्षा में पेन और पेपर फॉर्मेट को बरकरार रखेगा, जैसा कि अब तक होता आ रहा है। इससे छात्रों को लिखित परीक्षाओं में अपना बेहतरीन प्रदर्शन देने का अवसर मिलता है। बता दें कि बोर्ड परीक्षा में सुरक्षा बढ़ाने के उद्देश्य से इस बार सीबीएसई ने सभी परीक्षा सेंटर पर सीसीटीवी कैमरे लगाने को अनिवार्य कर दिया है। इससे परीक्षा में पारदर्शिता और अनुशासन सुनिश्चित किया जा सकेगा। सभी परीक्षा केंद्रों पर गतिविधियों पर सीसीटीवी के माध्यम से निगरानी रखी जाएगी। पैन कार्ड धारकों के लिए बड़ी खुशखबरी, केंद्र सरकार ने लागू किए पैन कार्ड के नए नियम। पैन कार्ड धारकों के लिए बड़ी खुशखबरी है। अगर आपने पैन कार्ड बनवाया है और अभी तक उसे आधार कार्ड से लिंक नहीं कराया है तो यह खबर आपके काम की है। बता दें कि केंद्र सरकार द्वारा हाल ही में पैन कार्ड के लिए नए नियम लागू कर दिए हैं। जिन नागरिकों ने पैन आधार लिंकिंग प्रक्रिया को पूरा नहीं किया है, उनकी समस्या अब खत्म होने वाली है। केंद्र सरकार ने कहा, पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करना सबके लिए अनिवार्य है। सरकार ने नए निर्देश जारी किए कि पैन कार्ड धारक तुरंत ही अपना पैन कार्ड आधार से लिंक करे। उस समय इस प्रक्रिया के लिए किसी भी प्रकार का शुल्क नहीं लिया जाता था, लेकिन बाद में शुल्क प्रक्रिया शुरू हो गई। अगर कोई व्यक्ति इस प्रक्रिया को पूरा नहीं करेगी तो उसका पैन कार्ड खराब हो जाएगा।
लेकिन जब से सरकार ने नया नियम लागू किया है, नागरिकों को बहुत राहत प्राप्त हुई है। बता दें कि इस प्रक्रिया के तहत अब जो नागरिकों के लिए पैन कार्ड बनते हैं तो आधार कार्ड से उसी दौरान लिंकिंग प्रक्रिया भी हो जाती है। सरकार ने पैन कार्ड की जानकारी देते हुए कहा है कि जिन नागरिकों ने हालिया में अपने पैन कार्ड हेतु आवेदन किया है या फिर हाल ही में आपका पैन कार्ड बनकर आया है तो उसे आपको अलग से आधार कार्ड से लिंक कराने की ज़रूरत नहीं है। सरकार ने जो नया नियम जारी किया है, उसके तहत जब आप अपना पैन कार्ड बनवाते हैं तो उसी समय आपका आधार लिंकिंग की प्रक्रिया भी पूर्ण हो जाती है। इसलिए अब आपको फिर से लिंकिंग की प्रक्रिया नहीं करनी होगी। देश के पेंशनर्स को सरकार की सौगात 80 साल से अधिक उम्र वालों को मिलेगी अतिरिक्त पेंशन। सरकारी कर्मचारियों को रिटायरमेंट के बाद मिलने वाली पेंशन में एक नई सुविधा जोड़ी गई है। केंद्र सरकार ने 80 साल से अधिक उम्र के पेंशनर्स को अनुकंपा भत्ता देने का निर्णय लिया है। बता दें कि मंत्रालय के सर्कुलेशन, जी हाँ सर्कुलर के अनुसार 80 साल से अधिक उम्र के पेंशनर्स को अब अतिरिक्त पेंशन का लाभ मिलेगा। इसके लिए सरकार ने नए दिशा निर्देश जारी किए हैं, जिससे पेंशन का वितरण आसान और तेज़ी से किया जा सकेगा। सीसीएस पेंशन नियम 2021 के नियम 44 के तहत पेंशनर्स को मूल पेंशन के साथ अतिरिक्त पेंशन या अनुकंपा भत्ता मिलेगा। बता दें कि मंत्रालय के अनुसार जब पेंशनर्स की आयु सीमा 80 वर्ष तक पहुंचेगी तो उस महीने के पहले दिन से अतिरिक्त पेंशन या अनुकंपा भत्ता लागू हो जाएगा। यह निर्णय पेंशनर्स के जीवन यापन को आसान बनाने के लिए लिया गया है, ताकि उन्हें कोई आर्थिक समस्या न हो। सभी पेंशनर्स को समय पर अतिरिक्त पेंशन का लाभ मिले, इसके लिए मंत्रालय ने संबंधित विभागों और बैंकों को सूचना भेजने का निर्देश दिया है।